नमस्कार दोस्तों स्वागते आप सभी का हमारे चैनल सावस हम्योपेथिक मैं जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हर मंगलवार और शुक्रवार को हमारी होम रिमेडी सिरीज की वीडियो आती है जिसमें हमारी कोशिश होती है कि आपको विबिन फलो वा सबजियों के फायदे बताए चाएं आज फिर फ्राइडे यानि शुक्रवार है और आज हम फिर आज हम जानेंगे पपाया जिसे पपीता कहा जाता है इसके आने को फायदे दोस्तों आपने देखा होगा स्किन के लिए कई सारे कॉस्मेटिक प्रोडेक्ट्स में पपाया में इंग्रिडेंट्स के तौर पर यूज किया जाता है साथी बालो के लिए हियर प्रोडेक्ट्स में भी पपाया यानि पपीते का इस्तमाल किया जाता है पपीता आपको बहुत आसानी से कहीं भी मार्किट में या फ्रूट सेलर के पास मिल जाता है आपने कई घरों में भी पपीते के पेड़ देखे होंगे यह हो सकता है आपके घर पर भी पपीते का पेड़ मौजगुद हो पपीता बालो और त्वचा के लिए बहुत भी उपकारी फल है यह तो आप सभी जानते होंगे साथ ही यह स्वास्त वर्धक फल भी है चलिए जानते हैं पपीते के अनेकों फायदे पाचन तंतर के लिए पपीता बहुत भी गुड़कारी है पपीते में मौजूद इंजाइम्स पाचन क्रिया को ठीक करते हैं इसलिए कहा जाता है पपीता पेट के लिए गुड़कारी है अगर आपको कवज, अपज या आज संबंदी कोई भी विकार है तो आप पपीते का सेवन जरूर करें अगर आप उना वजन घटाना चाहते हैं तो आप अपनी डाइट में पपीते को फ्रूट सलाथ या पपाया शेक के रूप में जरूर सामिल करें क्योंकि इसमें लगभग 120 कैलोरी पाई जाती है पपीते में फाइबर मौजूद होते हैं जो वजन घटाने में कारगर है पपीते का सेवन मदूमे के रोगी भी कर सकते हैं ये मदूमे के रोगियों के लिए काफी फाइदे मंद है आज की दिनचरिया में लोग हर समय व्यस्त रहने लगे हैं और हर कोई कामों में लगा रहता है ऐसे में तनाव होना भी समानी है लेकिन दिन भर काम करके अगर आप शाम को एक प्लेट फूर्ट सलाद में पपीते को सामिल करते हैं तो इससे आप को तनाव से मुक्तितों मिलेगी ही आप साथ ही आप काफी फ्रेश महसूस करेंगे पपीता विटमिन सी से भरपूर होता है इसमें कैल्शम भी पाया जाता है जो बच्चों के लिए बहुत लाब धायक है आप छोटे बच्चे को पपीते की प्यूरी बना कर दे सकते हैं तवच्चा को जमा रखने के लिए पपीते का फेस पैक बना कर आप चहरे पर लगाएं इस से आपको तवच्चा से संबंदित कई सारी परिशानिया जैसे कील मुहा से वाइट हैड्स ब्लैक हैड्स जैसी अन्यकों समस्याओं से छुटकारा मिलेगा बालो को कोमल बनाने के लिए या बालो से संबंदित अन्य परिशानियों पर बालो को कोमल बनाने के लिए या बालो से जुड़ी कई अन्य समस्याओं पर आपपीते का हेर पैक बना कर बालो में लगा सकते हैं इसके साथ ही पपीता, कैंसर रोग में, आखों की रोश्णी बढ़ाने में, हिर्दय, नाड़ियों की क्रिया, आतों के लिए, पेट के लिए, केलिस्ट्रॉल को कम करने के लिए बहुत ही लाबधायक फल है तो दोस्तों आप भी पपीते को अपनी डाइट में जरूर शामिल करें और इसके धेरों फायदों का लाब उठाएं आज की वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शियर करें आज की वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्का